बड़े अच्छे लगते हैं ऐसे कैसे सो रहें? यह कोई जगा है सोने की और खाना भी नीखा है जगा देते हूं खाना खाकर फिर से सो जाएंगे इस तरहे खाली पेट तो ठीक से नीद भी नी आएगे और सेहत के लिए अच्छा नहीं है नहीं इतनी गहरी नीद में है अभी जगाओंगे तो पताने कैसे रियाग करेंगे कहीं गुस्ते में आकर बिल्कुल ही खाना खाने से मना कर दिया तो सारी महनत बेकार हो जाएगे ना ठीक से खाना ही होगा ना नीद ही पूरी होगे इससे तो अच्छा है सोते रहे कम से कम नीद में सोएंगे तो सुबह तो फ्रेश उठेंगे अरे ऐसे किसे ऐसे लगता है जैसे इनोंने अपनी सारी दुनिया अपने ही अंदर समीट लिये अपने सारे जस्पात सारे दुख दर्द औरों से चुपाकर अपने दिल में रखे हैं और दिल का दर्वाजा बंद कर दिया जहां कोई भी नहीं आ जा सकता मैं तो बिल्कुल भी नहीं पता नहीं यह अकीला पन उनकी चोईस है या मजबूरी लेकिन इस तरह उनके अकेला देखकर अच्छा नहीं लग रहा है पता नहीं क्या वज़ा हो सकती है इसकी क्यों मुझे उनके परिशानी से परिशानी हो रही है इतना गुस्षा करते हैं मुझे फर ठीक से बात भी नहीं करते कभी एक तरह जिद्ध करते हैं तो कभी दूसरी तरह से तो पर इतनी जिता क्यों हरी हो रही है आज से पहले जब ही गुस्षा आधे ते अपनी प्रास नेकालते थे आएशा लगता था जैसे मुझे पर चिलाने के बाद सुकून मिल रहा है और मुझे भी उतना ही गुसा आता था लेकिन अब जब कुछ भोल ही नहीं रहे है तो समझ में हा रही है इनकी चुपी जैसा लग रहे है जैसे अंदर ये अंदर बहुत हुट हो रहे है दीरे दीरे हाले हाले चुके से अब होगा कहते हैं ये प्यार जिसे हम ना जाने कब होगा बड़े अच्छे लगते हैं ये मौसां ये बाते ये उल्जन और तुम कुछ जाना कुछ अंजाना सा मुझको तू बोला दे सारे रैना सपना बनके वो आँखों में जागे बड़े अच्छे लगते हैं ये धर्ड़े ये नदिया ये रैना और तुम एक अंजाना पूसर प्रम्स अजाए अजाए ये ये झाल कुछुन के ढ कि अजय को अजय के युटोन झाल थे लिए।